इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Microsoft Office application basically है क्या और काम किस बेसिस पर करती है यह गेम आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो को आप पूरा जरूर देगेगा देखें एप्लिकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं Android यूज करते हैं तो बिल यहां पर आप word, excel, powerpoint and more जो भी कुछ है आपक वो सबकु समझाने वालों के क्या है यह जैसे मैं इसको ओपिन करता हूं यहां से काफ़ी पुरानी है पर वैसे यह मैं इसको ओपिन करता हूं यहां से तो यह आपके से अपकी जो है खुल जाएगी हमारा home page है अब देखें यहां पर इसमें हम कर क्या सकते हैं देखिए यहां पर हम ट्रांसफर कर सकते हैं फाइल्स को शेयर कर सकते हैं और यहां पर जो में चीज़त के टोल्स हैं जिसको हम इमेज से टेक्स्ट में कर सकते हैं टेक्स्ट इमेज को एकसल में कर सकते हैं या फिर किसी पीडिएफ पर श इसको scan कर सकते हैं किसी भी को और यहां पर आपको account में जाकर बहुत सारी settings भी मिल जाते हैं जैसे कि यहां पर आपको open या फिर storage एड़ करना चाहें यहां से कर सकते हैं और यहां से काफी सारे आपको और भी features मिल जाते हैं तो basically यह जो मैं आपको बता दूँ यहां पर यह जो है specific office work के लिए होता है यहां पर चादे तर आपका 90% तग आपका office work हो जाएगा है यहां पर आप notes बना सकते हैं जो lens है उसके use कर सकते हैं और document को यहां पर खोल भी सकते हैं काफी जादा है यहां पर पहुत सारे features हैं आप इनको use करेंगे तो धीरे धीरे आपको यह बनाने आ जाएंगे जैसे notes बनाने लगए वह यहां पर आप create कर सकते हैं अपने हर चीज के लिए documents को image में करने लगए तो यहां पर आप मान सकते हैं कि यह fully office के लिए application है इसको आप अपने android mobile में यूज कर सकते हैं छोटे मोटे काम के लिए तो यह होता है Microsoft Office application अगर आपको इस related कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं और इस related मेरी चैनल की वीडियो देखनी हैं तो यहां पर मेरी चैनल का नाम और Microsoft Office application सर्च करेंगे तो आपको ध्यरों सारी वीडियोस मिल जाएंगी तो अगर यहां पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर दिजेगा और चैनल को सब्सक्राइब पर कर दिजेगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई and टेक किया